हलो फ्रेंड्स मेरा नाम राकिश वर्मा और मेरी यूटूब चैनल पे आपका स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में जानेंगे करेंट अफेर्स 2020 में वर्ष 2020 के प्रमुक सम्मिलनों के बारे में जो हमारी सभी प्रतयोगी परिक्षाओं के लिए महत पून रहेगा तो चलिए देखते हैं सबसे पहले भारत यूरोपी संग सिखर सम्मिलन 2020 तो 15 जुलाई 2020 को भारत यूरोपी संग के मद्द 15 सिखर सम्मिलन का आयोजन हुआ इस सम्मिलन में भारत का प्रती निधित्व प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने किया ध्यातब है कि यूरोपी संग बरतमान में भारत का सबसे बड़ा आर्थिक साजिदार है जिन से 100 अरब का दुई पक्षिय ब्यापार होता है यूरोपी संग 27 देशों का एक समों है पहले है 28 थे जो की मुख्य रूप से ब्यापार की सरलता के उद्देश से बना था अगला है विश्व प्रेस सुतंदरता सम्मिलन नीदरलेंड और यूनेशको की संयुक्त मेजवानी में 18 से 20 अक्टूबर 2020 के मद नीदरलेंड के हैग में इसे आयुजित किया गया इस सम्मिलन का विश्व भै अथवा पक्षपात के बिना पत्र कारिता था प्रतियक वर्ष तीन माई को विश्व प्रेस दिवस मनाया जाता है अगला है जी टॉंटी डिजीटल एकनॉमी बैठक तो 22 जुलाई 2020 को या बैठक बीडियो कॉन्फरेंस के माद्यम से साउधी एरब की मेजवानी में की गई अगला है पाँचबा एरो इस्पेस और रक्षबी निर्मार प्रोधिगे की सम्मिलन 2020 केंद्री रक्षा राज्यमंत्री स्रीपद नायक द्वारा इस सम्मिलन का स्वभारम किया गया इस सम्मिलन का मुख्य विशाए भारत को आत्म निर्वर भारत मिशन के साथ ससक्त बनाना है सेना के कमांडरों का सम्मिलन तो 27 से 29 मई 2020 के मद नई दिल्ली में यह सम्मिलन आयोजद किया गया यह वर्ष में दो बार आयोजद होने वाला सम्मिलन है अगला है महिला उद्दमी ससक्ति करण सम्मिलन तो यह सम्मिलन नई दिल्ली में संपन हुआ था अगला है ग्यारवा राष्ट्रिय क्रशी विग्यान केंदर सम्मिलन 2020 यह सम्मिलन यह सम्मिलन कायोजन भारतिय क्रशी अनुशंधान परिशत द्वारा राष्ट्रि क्रशी विग्यान केंदर परिशर नई दिल्ली में किया गया इस समय पूरे देश में 717 क्रशी बिग्यान केंदर हैं पहले क्रशी बिग्यान केंदर का नर्माण 1974 में पुडूचेरी में हुआ था अगला है नेशनल और्गेनिक फूड फेस्टिवल तो इसका आयोजन नईदिल्ली में हुआ इसका मुख्य विशाय भारत के जैविक बाजार की छमता को खोलना था इसका आयोजन खाद्य प्रशंशकरण उद्योग मंत्राले भारत सरकार द्वारा किया गया अगला है पहला भारत बांगला परेटन उच्सब दो हजार बीस तो यह उच्सब अगरतला तरपुरा में आयोजन किया गया इसका उद्यश पड़ोसी राष्ट बंगला देश की लोगों को राज के परेटन से अभगत कराना था अगला है बिम्स्टेक देशों का सम्मिलन तो नई दिल्ली में बिम्स्टेक देशों का सम्मिलन आयोजित हुआ विम्स्टिक बंगल की खाड़ी से जुड़े साथ देशों का छेत्री संगठन है इसके सदस्य देशों में भारत, बंगलादेश, भूटान, मियम्मार, नेपाल, स्रीलंका और थाइलेंड सामिल है अगला है CMS COP13 वन्यजीबों की प्रवासी प्रजातियों की सनरक्षन पर मद्य गुजरात के गांधी नगर में एक सम्मिलन का आयूजन किया गया सम्मिलन में अगले तीन वर्श के लिए भारत को कॉनफरेंस का धेक्ष चुना गया इस सम्मिलन का सुभांकर Great Indian Western Givil को बनाया गया इस सम्मिलन की थीम माइग्रेटरी सेज कनेक्ट दा प्लेनेट एंड वी बैलकम दैम हॉम यह थी इसकी थीम अगला है सूरज कुंड क्राफ्ट मेला 2020 फरीदबाद हर्याणा में 34 सूरज कुंड अंतराश्ट्री क्राफ्ट मेले का इस वर्ष की थीम राज हिमाचल प्रदेश थी और वर्ष 2013 में से अंतराश्ट्री मेले का स्वरूप प्रदान किया गया था अगला है डेफ एक्सपो 2020 इसका इसकी थीम पांस से नौफ अरवरी 2020 के मध्ध लखनव में किया गया और प्रदर्शनी की थीम भारत वर्ता हुआ रक्षा भी निर्मान किंद्र यह थी इसकी थीम अगला है राय सीना संबाद 2020 तो राय सीना संबाद भारत का प्रमुख वार्षिक भू राजनेतिक और भू आर्थिक सम्मिलन यही एक भू पक्षी सम्मिलन जो बैश्विक समुदाय के समक्ष उपस्तिच चुनोतियों पर बिचारों का आदान प्रदान करता है गया तब है कि राय सीना संबाद के पहले चार संस्क्राण सफलता पूरव क्रमसा वर्ष 2016 2017, 2018 2019 में आउजित हो चुकी है और 14 से 16 जनवरी 2020 के मद नई दिल्ली में राय सीना संबाद के 50 संस्क्राण का आउजिन किया गया इस संस्क्राण का विशय 21 एट दरे 20 नेविगेटिब दा अलका स्वेंचरी था अगला है प्रथम आई प्रथम आउनलाइन देशभक्ती फिल्म महुतसब तो राश्ट्री फिल्म विकास निगम द्वारा 7 से 21 अगस 2020 तक अपनी तरह का पहला आउनलाइन देशभक्ती फिल्म समार आजित किया गया यह महुतसब सूचना और प्रशारन मंत्रा ले द्वारा सुतंतर दिवस्तमारों का एक हिस्सा था अगला है राश्ट्रिय युवा उत्सब 12 से 16 जनवरी 2020 तक लखनाउ में संयुक्त रूप से 23 वा राश्ट्रिय युवा उत्सब 2020 आउजित किया गया समीलन की थीम यह मुख्य विसा था फिट यूथ फिट इंडिया अगला है भारश स्री लंका दुई पक्षे सिखर बैठक तो प्रधान मंत्री नरेंद मोदी और स्री लंका के प्रधान मंत्री महेंदरा रक्ष पक्षा ने 26 सितंबर को वीडियो कॉनफरेंस के जरी इस भारश स्री दुई पक्षे सिखर बैठक आयो जन किया अगला है राश्टी ए जन जाती अनुसंदान सम्मिलन 2020 तो 3 से 4 सितंबर 2020 के मद्द नई दिल्ली में आयो व्यथ किया गया राश्टी जन जाती अनुसंदान सम्मिलन अगला है पहले प्रोदिगी सिखर शम्मिलन पहले प्रोदिगी की सिखर शम्मिलन, तो अंतराश्टी सौर गठवन्दन, आई 9 सितमबर को विश्व sound प्रोदिगी की सिखर सम्मिलन का वीडियो कॉनफरेंस के जरीये आयुजन किया गया बैश्विक जलवाईु सिखर सम्मिलन संयुक्तर राष्ट और ब्रिटेन 12 दिसंबर को एक बैस्विक जलवाई सिखर सम्मिलन की सह मेजवानी करेंगे जो की लेंडमार्क पैरिस समझोते की पाँचवी बर्ष गाट है ब्रिक्स सम्मिलन 12 वे ब्रिक्स सम्मिलन इस वर्ष 17 नवंबर को वीडियो कॉंफरेंस के जरिए रूस में हुआ 17 वे आसियन भारत सिखर सम्मिलन तो रूसी संसद की अध्यक्ष ब्याचेसलाव बोले दिन की अध्यक्षता में किया गया भारत मद्द एसिया संबाद तो डॉक्टर एस जय संकर की अध्यक्षता में भारत मद्द एसिया संबाद का अध्यक्षता में किया गया फोर्थ इंडिया एनर्जी फोरम पीम नरिंद मोदी ने हैस मार्केट द्वारा आयोजित केराव वीक द्वारा चोथी इंडिया एनर्जी फॉरम का उद्गाटन किया भारत अमेरिका के टू प्लस टू मंत्री इस्तरी संबाद तो नई दिल्ली इस्थित हैदराबाद हाउस में तीसरे भारत अमेरिका टू प्लस टू मंत्री इस्तरी संबाद की मेजवानी की पहला टू प्लस टू संबाद नई दिल्ली में सितंबर 2018 में तथा दूसरा वॉसिंग्टंग DC 2019 में आज़ित किया गया था ग्लोबल इन्वेस्टर राउंड टेवल 2020 सम्मिलन तो प्रधानमंत्री नरेंद मोधी ने देश में निवेश को प्रोथसाहित करने के उद्देश से वर्शुल ग्लोबल इन्वेस्टर राउंड टेवल 2020 सम्मिलन की अध्यक्षता की अगला गंगा उतसब 2020 तो राश्ट्री स्वक्ष मिशन ने जल सक्ती मंत्राले के साथ मिलकर गंगा माउसब 2020 का योजन किया तो दोस्तो आज के वीडियो बस इतना ही आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें अपने दोस्तों साथ शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्यू